नमस्कार, स्वागत है आपका। नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9 news और मैं हूं आपके साथ श्रुति। स्वागत करती हूं अपने इस खास प्रोग्राम मुद्दे की बात दर्शकों के साथ, जहां पर हम मुद्दे की बात करते हैं, दर्शकों की आई कमेंट्स पर बात करते हैं। वहीं अगर बात करें तो आजकल जो मुद्दा छाया हुआ है वो है नागरिकता कानून को लेकर, जहां पर कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। लेकिन कई लोगों के मन में ये भी सवाल आ रहा है कि आखिर ये विरोध प्रदर्शन हो क्यों रहा है। बता दें आपको कि पहले नागरिकता संशोधन बिल, फिर इसका नागरिकता संशोधन कानून, यानी कि अगर बात करें cab और CAA में अंतर क्या है। अगर cab और CAA की बात करें तो cab मतलब संसद में पास होने और राष्ट्रपति की मुहर लगने के बाद नागरिक संशोधन कानून बन चुका है। बता दें आपको कि सबसे पहले इस बिल को लोकसभा में पेश किया गया, वहां पर जब ये पास हो गया तो राज्यसभा में पेश किया गया और राज्यसभा में पास होने के बाद इसे राष्ट्रपति से भी मंजूरी मिल गई और इसके बाद ही ये CAA यानी कि नागरिकता संशोधन कानून बन गया। और इसी के साथ ही बता दें आपको कई जगहों पर इसके लिए विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इसकी शुरुआत जो है वो पूर्वोत्तर भारत के असम से हुई। इसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, दिल्ली की जामिया यूनिवर्सिटी में भी जबरदस्त प्रदर्शन देखने को मिला। जामिया विश्वविद्यालय में पुलिस कार्रवाई के खिलाफ हाल ही में सड़क पर सियासत के साथ छात्रों का संघर्ष भी जारी रहा। जिस तरह से दिल्ली में विरोध प्रदर्शन देखने को मिला, कई जगहों पर वहीं लाठीचार्ज भी किया गया पुलिस की तरफ से, जो रिएक्ट किया गया, जो एक्शन लिए गए, उस पर भी कई कॉलेज के छात्रों ने समर्थन दिया जामिया को। वहीं अगर बात करें यहाँ पर कानून को लेकर तो ऐसे अवैध प्रवासियों को जिन्होंने इकतीस दिसंबर 2014 की निर्णायक तारीख तक भारत में प्रवेश कर लिया है, वे भारतीय नागरिकता के लिए सरकार के पास आवेदन कर सकेंगे। बता दें आपको कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर यहाँ पर बहुत जगह विरोध प्रदर्शन हो रहा है। आखिर वजह क्या है? अगर हम बात करें पूर्वोत्तर की तो पूर्वोत्तर में क्यों इसका विरोध हो रहा है? देश के पूर्वोत्तर राज्यों में इस कानून का विरोध क्यों किया जा रहा है? दरअसल उनकी चिंता ये है कि पिछले कुछ दशकों से बांग्लादेश में बड़ी तादाद में आए हिंदुओं को नागरिकता प्रदान की जा सकती है। इन राज्यों में इसका विरोध इस बात को लेकर हो रहा है कि यहाँ कथित तौर पर पड़ोसी राज्य बांग्लादेश से मुसलमान और हिंदू दोनों ही बड़ी संख्या से अवैध तरीके से बसे हुए हैं। अब जब NRC किया गया तो NRC में करीब 19 लाख लोग जो हैं NRC की लिस्ट से बाहर हुए। उसके बाद कहा गया कि यहाँ पर जो है 11 लाख के लगभग यहाँ पर हिंदू भी हैं। तो अब इनको किस तरह से नागरिकता दी जाए, क्योंकि यहाँ पर NRC में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो NRC लिस्ट से बाहर हो गए हैं। तो अब इन सबको लेकर ये जो कानून आया है उससे पूर्वोत्तर राज्यों यानी कि अगर बात की जाए असम की तो वहाँ के लो, लोगों की ये चिंता है कि ये फिर से इनको नागरिकता मिल जाएगी और फिर से ये यहीं पर रहेंगे, इस तरह की उनकी चिंता है। वहीं अगर NRC की बात करें तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 20 नवंबर को सदन में बताया कि उनकी सरकार दो अलग अलग नागरिकता संबंधित पहलुओं को लागू करने जा रही है, एक CAA और दूसरा पूरे देश में नागरिकों की गिनती, जिसे राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर या NRC के नाम से जाना जाता है। यानी कि यहाँ पर अगर बात करें नागरिकता संशोधन कानून के बारे में तो यहाँ पर इसलिए इसका सबसे बड़ा अंतर अगर हम बात करें कि NRC और CAA में अंतर क्या है, तो इन दो, दोनों में सबसे बड़ा अंतर अगर बताएं तो यहाँ पर है कि NRC धर्म के आधार पर नहीं हुई थी, वहीं नागरिक संशोधन कानून जो है वो गैर मुस्लिम यानी कि छह प्रमुख धर्म के लोगों को जगह दी गई है। असम NRC में उन लोगों को के नाम शामिल किए गए जो 25 मार्च 1971 के पहले से असम के नागरिक हैं या उनके पूर्वज राज्य में रहते आए हैं। बता दें आपको कि यहाँ पर जिस तरह से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है उसके दो बड़ी वजह भी हैं कि यहाँ पर कि यहाँ पर जिस तरह से ऐसी कानून लागू हुआ है, जिस तरह से इसमें जल्दबाजी की गई है, उसके लिए विपक्ष मोदी सरकार को घेरने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। यानी कि अगर बात करें तो नागरिकता संशोधन कानून जब से आया तो कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन हिंसक हुए हैं, जो कि यहाँ पर एक तरह से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा सोचनीय बा, बात है। यहाँ पर चिंता का भी विषय है जिस तरह से हिंसक विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। खैर, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और आगे तमाम जानकारी के लिए, बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। और अगर और भी कोई मुद्दे हैं जिस पर हम बात कर सकते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, हम उन मुद्दों को इस प्रोग्राम के ज़रिए आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।